हेलो स्कॉलर्स, कैसे हैं आप सब? Class nine science chapter number ten gravitation. इस चैप्टर के कुछ इंटेक्स्ट क्वेश्चन हैं पेज नंबर 133, जिनके पास पुरानी बुक है, जिनके पास रैशनलाइज कंटेंट 2023 की बुक है उनका पेज नंबर 102 है और उनके लिए चैप्टर नंबर भी 9 है। तो चलिए इसके कुछ क्वेश्चंस हैं उनको देखते हैं इस वीडियो में। पहला क्वेश्चन क्या है? State the universal law of gravitation. Gravitation chapter है हमारा। Gravitation का एक यूनिवर्सल लॉ है, किसने दिया है? आइजैक न्यूटन ने। क्या है universal law of gravitation? Every object in the universe attracts every other object with a force called gravitational force. This force is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. Okay, the force is along the line joining the centers of two objects. ये तो इसका लॉ हो गया, इसको हम समझते हैं क्या है, क्या कह रहे हैं इस लॉ में। कोई भी ऑब्जेक्ट ऑल ओवर यूनिवर्स में, चाहे सेलेस्टियल बॉडीज हो, चाहे अर्थ का कोई ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो दूसरे ऑब्जेक्ट को एक फोर्स से अट्रैक्ट कर रहा है। ओके, इसी फोर्स को हम ग्रेविटेशनल फोर्स बोलते हैं। Okay, every object in universe attract every other object with a force called gravitational force. ठीक है, ये तो यूनिवर्सल लॉ हो गया। अब ये जो फोर्स है वो फोर्स क्या होता है? वो फोर्स जो है दोनों ऑब्जेक्ट के मास, जो उनका मास है, सपोज ये बड़ा वाला ऑब्जेक्ट जो है ए, इसका मास जो है कैपिटल एम है और छोटा वाला ऑब्जेक्ट बी, इसका मास जो है स्मॉल एम है। तो ये फोर्स जो है इन दोनों प्रोडक्ट के मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब अगर हम फोर्स को एफ से डिनोट कर रहे हैं, ये हमारा प्रोपोर्शनल का साइन है। इस साइन के बाद हम क्या लिखेंगे? इनके प्रोडक्ट के, किसके प्रोडक्ट के? दोनों ऑब्जेक्ट के जो मास है उनका प्रोडक्ट। तो पहला ऑब्जेक्ट का मास कितना क्या है? Capital M. दूसरा ऑब्जेक्ट का मास क्या है? स्मॉल एम। तो ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये दोनों ऑब्जेक्ट के जो मासेस हैं उनके प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ओके, इसके साथ साथ और क्या है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है square of the distance between them. जो भी दोनों ऑब्जेक्ट हैं उनका जो सेंटर पॉइंट होगा, सपोज ये दोनों ऑब्जेक्ट्स का सेंटर पॉइंट है, इस सेंटर पॉइंट के अलोंग अगर हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे तो हमको इसके बीच की डिस्टेंस मिल रही है। ये डिस्टेंस ही क्या है? सपोज डी है। तो अब यही फोर्स जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। प्रोपोर्शनल का ही साइन रहेगा। इनवर्सली मतलब जो है अगर डिस्टेंस बढ़ रही है तो फोर्स कम हो रहा है, डिस्टेंस कम हो रही तो फोर्स बढ़ रहा है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब क्या होता है? कोई चीज अगर एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी भी उसी के प्रोपोर्शनल में बढ़ती चली जा रही है। मतलब अगर यहाँ मास बढ़ रहा होगा तो फोर्स भी बढ़ता चला जाएगा। लेकिन यहाँ अगर डिस्टेंस बढ़ रही होगी तो फोर्स जो है कम होता जाएगा, वो भी उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब और कम होता चला जाएगा फोर्स, ठीक है। तो अब F जो है one upon D square inversely proportional है, ठीक है। तो F अब क्या हो गया, F जो है प्रोपोर्शनल है हमारा दोनों के मासेस के प्रोडक्ट, मतलब capital M into small M upon उनके जो बीच की डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो F is proportional to M into capital M into small m upon D square. जब हम प्रोपोर्शनल का साइन हटाते हैं और एक इक्वेशन बनाते हैं, फार्मूला बनाते हैं, तो हम उसकी जगह क्या लिखते हैं, इक्वल्स टू आ जाता है और एक कांस्टेंट आता है। जो भी कांस्टेंट आएगा उस कांस्टेंट का एक नाम होता है। यहाँ हमने इसको कैपिटल जी रखा हुआ है। कैपिटल जी क्यों रखा हुआ है, जब आप चैप्टर को पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। इसको हम ग्रेविटेशनल कांस्टेंट भी बोलते हैं। ओके, ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू हमेशा फिक्स होती, कांस्टेंट का मतलब फिक्स, जी की वैल्यू, कैपिटल जी की वैल्यू हमेशा फिक्स है, ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। ओके, तो हमारा फार्मूला क्या आएगा, फार्मूला हमारा यही आएगा, जो फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स है, F is equal to capital G M into M, या एम वन एम टू भी लिख सकते थे। अगर आप इसका मास जो है एम वन मान लेते, इसका एम टू मान लेते, तो आप फार्मूले में F is equal to M one into M two upon D square, capital G M one M two upon D square, ऐसे भी लिख सकते थे। ओके, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया। डेफिनेशन जब आपने अगर इसको समझ लिया है तो डेफिनेशन आपको रटने की जरूरत नहीं है, आप इसको अपने से लिख सकते हो। कोई भी ऑब्जेक्ट है यूनिवर्स में, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं एक फोर्स से, वही फोर्स जो है ग्रेविटेशनल फोर्स कहलाता है। और इस फोर्स की वैल्यू कैसे डिटरमाइन होती है, ये फोर्स दोनों ऑब्जेक्ट का जो मासेस है उनके प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और उन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच की जो डिस्टेंस है उसके इनवर्सली, उनके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ओके, और ये फोर्स जो होता है एक लाइन में होता है, उनके सेंटर लाइन से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Write the formula to find magnitude of gravitational force between the earth and an object on the surface of earth. अब ये आपको पता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स हर बॉडी में लगता है, ठीक है। तो अब अर्थ पे कोई सरफेस पे अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो उस पे भी ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है अर्थ के थ्रू, उसकी वैल्यू क्या होगी, उसका फॉर्मूला क्या होगा। The formula to find the magnitude of the gravitational force between the earth and the object on the surface of the earth is given by Newton's law of universal gravitation. इसको तो एकदम रट लीजिए, जो gravitation का यूनिवर्सल लॉ है वो न्यूटन का है। यहाँ तक का हमारा जो सेंटेंस है वो हमने क्वेश्चन से ही उठाया और ये बताया कि इसको डिटरमाइन हम करेंगे न्यूटन के जो है यूनिवर्सल ग्रेविटेशन लॉ से। ठीक है, वैल्यू क्या होगी, वैल्यू होगी, क्या फॉर्मूला होगा, F is equal to G M one M two upon R square, where कैपिटल जी क्या है? Universal gravitation कांस्टेंट है। ओके, और इसके अलावा एम वन क्या है? मास ऑफ the earth है। एम टू क्या है? मास ऑफ ऑब्जेक्ट है। आर क्या है? रेडियस ऑफ the earth है। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि इसको समझ जाएंगे तो याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सपोज ये अर्थ है, थोड़ी एग्जैक्ट गोल नहीं बनी है, ठीक है, इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्ट है, सपोज ये ऑब्जेक्ट इसके ऊपर रखा हुआ है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि इस ऑब्जेक्ट के ऊपर अर्थ के थ्रू कितना gravitational force लगेगा, उसके मैग्नीट्यूड का फार्मूला निकालना है। तो यूनिवर्सल लॉ को क्या कहता है, सपोज हमारा अर्थ जो है, अर्थ का क्या है मास, हमने क्या लिया है, एम वन है। एम वन क्या है, मास ऑफ the earth है। और ये जो ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट का मास हमने एम टू लिया है। अब जो इसके बीच की डिस्टेंस है, वो डिस्टेंस क्या होगी, वो तो हमारा जो रेडियस है अर्थ का वही होगी। थोड़ा सा आप ये भी कह सकते हैं कि हो सकता है इस ऑब्जेक्ट का सेंटर पॉइंट यहां हो, ठीक है, तो थोड़ी डिस्टेंस ये ऐड होगी, बट हम इसको निग्लिजिबल मान के चल रहे हैं अर्थ के रेडियस के रिस्पेक्ट में। अर्थ का रेडियस उसकी रिस्पेक्ट में बहुत बड़ा है, ठीक है, तो हम यहां पर इसलिए डिस्टेंस को अर्थ की रेडियस ही ले ले रहे हैं, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या हो गई, वो आर हो गई। तो अब आपने gravitational force का जो यूनिवर्सल लॉ है उससे पढ़ा था कि जो फोर्स है वो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है दोनों के मास के प्रोडक्ट के, F is proportional to M one upon M two, और किसके इन्वर्सनली प्रोपोर्शनल है उसके स्क्वायर के, उनके बीच की डिस्टेंस जो हमारी रेडियस है अर्थ का। तो अब यहां पर जब ये प्रोपोर्शनल का साइन हटेगा तो एक क्या कांस्टेंट आ जाएगा हमारा universal gravitation constant capital G, capital G M one M two upon R square. इसी फार्मूले से हम ये डिराइव करेंगे कि अर्थ के ऊपर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसके ऊपर कितना gravitational force लग रहा है, उसका मैग्नीट्यूड डिराइव करने के लिए। ओके, तो डेरिवेटिव क्वेश्चंस जो आएंगे उसको हम इसी फार्मूले के थ्रू सॉल्व करेंगे। चलिए, ये दो क्वेश्चन ही थे आपके इस पेज नंबर पे। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.